गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स मैं यसुसैनी बीस्सी सेकेंड डियर की फिजिक्स किलास में आपका स्वागत करता हूँ प्रिवियस किलास में हम एंड गेट, नॉट गेट, और गेट, एक्जोर गेट हाना, इनके बारे में हम स्टडी कर चुके थे, और इनसे रिलेटेब नुमेरिकल भी देख लिये थे हाना, अब हम एक और नुमेरिकल देखते हैं, जो यूनिवर्स्टी में बहुत मिलता है देखने को क्या कि दी मौरगन प्रमे जो है दी मौरगन जो थियोरम जो है हमारे पास ठीक है को तरक द्वारा हमें समझाना है ठीक है लोजिक द्वारा समझाना है तरक द्वारा समझाईए ये जो दी मौरगन थियोरम है हमारे पास इसको हम किसके द्वारा समझाते हैं लोजिक के द्व कई बार क्या आता है एक्जाम में पूछा जाता है कि दी मॉर्गन थियोरम क्या है कोई भी उनिवस्टी हो ना वो डिपेंड नहीं करता है दी मॉर्गन थियोरम क्या है और दी मॉर्गन थियोरम को तर्क यानि की लॉजिक द्वारा समझाईए तो कैसे समझाते हैं तो देखो the Morgan theorem में मैंने आपको बताया था कि जो ये theorem होती है ये जो प्रमय होती है ये क्या है दो theorem बताई थी मैंने एक तो first और एक second first जो theorem थी ना वो क्या थी की हमारे पास A.B.C. ऐसे कितने भी हो सकते हैं अगर इनका क्या है बार है इनका क्या है बार है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं सबों को अलगलग बार दे दो A को बार दे दिया फिर B को बार दे दिया हैसे ही C को बार दे दिया दे देना है यहाँ कौन सा है AND operation है AND संक्रिया है गुना है ना बस जब सबों को अलग-अलग कर दोगे तो इसे plus और यहाँ भी क्या कर देते हैं plus कर देते हैं यानि और संक्रिया कर देते हैं और second मैंने क्या बताया था कि जैसे A plus मतलब और B plus C dash dash कितने भी हो सकते हैं इनका बार है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं A का बार फिर B का बार सबों को दे दो C का बार ऐसे कितने भी हो सकते हैं क्योंकि यहां अलग अलग दिया है बार आपने तो यह जो प्लस है ना इसको यहां डोट कर दो और इसे भी यहां डोट कर दो यही तो थी दीम और गंतियोरम अब इसको समझाना है हमारे पास gates की help से मतलब आपको इसको gates द्वारा represent करना है ठीक है तो देखो कैसे करते हैं एक मैंने कौन सा gate ले लिया यह हमारे पास end gate है और यदि हम इसमें आगे bubble लगा दें तो यह कौन सा gate बनता है हमारे पास end gate बनता है बनता है या ने बनता बिल्कुल बनता है अब इसमें मैं क्या करता हूँ three inputs दे सकता हूँ तीन निवेश देता हूँ मैं बाकी आप कितने भी निवेश दे सकते हो हमने अभी तक जो consider किया था ना वो 2 के लिए पड़ा था ठीक है कितने के लिए 2 के लिए पड़ा था अब देखो मैंने यहाँ पर कितने दिए आप 2 भी दे सकते हो आप कोई फरक न रहा है ना, A, B, C, 3 input दे दिए, 3 निवेश दे दिए हमने, और यहां क्या है bubble, यह कौन सा gate है, NAND gate है, ठीक है, अब इसमें क्या होगा, ध्यान से सुनना, आप यहां से जा रहा है A, यहां से जा रहा है B, यहां से जा रहा है C, यह डेश डेश कर दू, ऐसे कितने भी दे सकते हो, अब यह NAND क्या करता है, NAND क्या करता है, NAND में एक तो होता है, AND, और एक होता है, NOT, यह जो तोंद वाला होता है, मैंने बताया था, यह क्या है, AND है, और AND का क्या काम होता है, इन तीनों का क्या कर देना, डोट कर देना, गुना कर देना, तो यह क्या करके देगा a.b.c कर देना clear है अब इस में से इस tone में से end gate में से जब यह बहार निकलेगा तो यह क्या है note है अब note का काम क्या होता है note इसका compliment बाहर कर देता है a.b.c का क्या कर देता है बाहर कर देता है अगर इसमें बहुत ज़्यादा होंगे d e f होंगे तो d e f भी आ जाएगा इस तरीके से वाला तो ये तो हो गया हमारे पास ये a dot b dot c का बार जहां भी आपको ऐसा गुना का बार आ जाए ना तो वहां आप nand gate को यूज कीजिए बहुत इजी हो जाएगा अब ये equal है ये equal है किसके a के बार प्लस b का बार प्लस c के बार के equal है तो देखो इसको कैसे बनाता हूँ इसको बनाने के लिए मैंने यहां पर एक और gate दे दिया और gate ले लिया मैंने हाना और gate में कितने input ले लिये मैंने 3 input ले लिये input a निवेस a निवेस b और निवेस ऐसे हम कितने ले सकते जितनी आपकी मर्जी ओ उतने लो筋 उतने निवेस लो ठीक है अब यह बनाना है A plus B plus C का बार बनाना है तो इसके लिए में क्या करता हूं यहां एक bubble लगा देता हूं यहां भी एक bubble लगा देता हूं यहां भी एकorms बबल लगा देतं हो. ठीक है? यानि कि यहां पर क्या लगे हुए- not gate लगे हुए- क्या लगे हुए- not gate तो अब यह जो A है ना यहां क्या पोचेगा A bar B- organisations B bar multiplication Cs a-store and का का काम क्या होता है add करना sorry, or का काम क्या add करना or gate ना तो देखो यहां से क्या बन रहा है A आ रहा था यह note gate ने क्या बना दिया A बार बना दिया B आ रहा था यह note gate बना था तो इसने plus B बार और क्या कर रहा है तीनों को add कर रहा है C क्या था C बार होगा जब इसमें जाएगा तो plus C बार हो जाएगा कितने भी हों ये यानि कि ये तो इसके equal है और ये इसके equal है यानि इसको हम ऐसा बना सकते हैं ये है हमारी D. Morgan Theorem किसके दुआरा तर्क के दुआरा लोजिक के दुआरा रिप्रेजेंट कर दिया अगई वास समझ में A.B.C का बार ये रिप्रेजेंट कर रहा है इस तरीके से और A बार प्लस B बार प्लस C बार इसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है ये रिप्रेजेंट कर रहा है तो इस तरीके से आप ये ठ्योरम को रिप्रेजेंट कर सकते हो प्रदर्सित कर सकते हो ठीक है अब हम इसको second को भी देख लेते हैं अले को second क्या है a plus b plus c यानि add हो रहा है add होने का मतलब or gate काम में आएगा और उसका बार है यानि कि not gate भी काम में आएगा तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ ये दूसरी theorem को represent करने के लिए or gate ले लेता हूँ ये क्या है हमारे पास or gate है निवेस या input कितने लो भाई जितने मर्जी होंगे ना उतने लेंगे हम तो हाँ हाँ बिलकुल लो कितने ले लिए a b c तीन input ले ले लिए तीन निवेस ले लिए और ये हमारे पास क्या है कितने भी ले लिए इसका मतलब क्या है कितने भी ले लिए जितने ले सको ठीक है इसके आगे मैं note लगा देता हूँ bubble का मतलब ही note होता बहिया जूड़ दे जब bubble है इसे बुलते है bubble और इसका मतलब ही note होता है तो यहाँ देखो अब देखो ये च करेंगे कैसे नहीं होगी देखो ए बी सी और क्या करता है जोड़ देता है ए प्लस बी प्लस सी यह काम और कहीं तो होता है क्योंकि और का मैंने बताया था एकस सीकोल टू क्या होता था एप्लस बी ओता था यह निए ओता इसका विञेट होता था वह कोदा था फिर इसके बाद यह यहां से गया यह बैठा यह गूल मट्ल नौट्व करमा थेक यह जैसे ही इसमें सजाएगा A plus B plus C इसका क्या कर देगा बार कर देगा तो इसको हम ऐसे represent कर सकते हैं अब भई इसको ये लिख सकते हैं तो इसके लिए भी आप gates बनाओ बिल्कुल बनाएंगे देखो इसके लिए A into B into C आ रहा है A into B into C आ रहा है सकते थे तो आप देखो इस टेक्निक को कैसे बनाते हैं समझना एंड ले लेता हूं मैं यह एंड गेट देखो जितना मैं बता रहा हूं उतना यात लख लेना बाकिया आप क्या होगे नहीं मैं तो दूसरा गेट लूँगा बिल्कुल लो आपके परजी है बस कंडिशन बन जानी चाहिए आप बना सकते हो तो बनाओ एंड गेट है न एंड गेट में कितने इन्पुट लें अरे जितने मर्जी होंगे उतने लेंगे वही लें लो तो और यह । का मतलब क्या है कितने भी हो सकते है ठीक है बलकुल बात सही है अब देखो जैसे मैंने यहां बबल लगाया था ना यहां भी यह गोल मटोल लगा देता हूँ यह गोल मटोल लगा दिया यहां भी यह गोल मटोल लगा दिया यहां भी यह गोल मटोल लगा दिया ठीक है ऐसा करने पर क्या हुआ यह जो A आ रहा है यह जो B आ रहा है और यह जो C आ रहा है यहां आते ही यह किसमें बदल जाते हैं A बार B बार और C बार और यह स्तोंड में जाते है मतलब end gate में जाते है end gate क्या करता है वह यह इनका multiplication करता है dot करता है करो तो इसमें जब जाएंगे तो यह तो बन जाएगा A बार B इस में जाएगा तो यह बन जाएगा B बार और C इस में जाएगा तो यह बन जाएगा C बार और end क्या करता है इनका dot करता है तो इस तरीके से हम इनके LHS को और RHS को LHS को और RHS को री प्रिजेंट कर सकते हैं तो यह जो है ना यह है दी मॉर्गन थियोरम इसलिए मैंने करा दिया बाकी आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करना हेकाद कुश्चन मैंने कॉंसेप्ट सारे आपको बता दी हो जाएंगे सारे कुश्चन डेफिनेटली हो जाएंगे अब देखो इसके बाद हम अब डायोड और टांजिस्टर की हैल्प से डायोड और टांजिस्टर की हैल्प से हम एंड गेट और गेट नोट गेट नैंड गेट नोर गेट इनको समझाने वाले हैं ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको कंडीशन बता देता हूं द्यान से सुन लेना किस की टांजिस्टर की वो कंडीशन अगर याद होगी न तो ही आप कुछ कर सकते है बाकिन नहीं कर सकते हैं कंडीशन क्या है सबसे पहले हम कोमन एमिटर यानी की उभैनिस्ट उत्सरजक की बात करते हैं मैंने बहुत रटाने की कोशिस करिये अगर आपने वीडियो द्याहान से धीरे धीरे देखिये तो डेफिनेटली याद हो गया होगा ना उबहनिस्ट उस्सरजक इस स्थिति में ट्रांजिस्टर बनाओं ट्रांजिस्टर जो होता है उसके तीन टर्मिनल होते हैं वो मैंने आपको बताया था देखो ट्रांजिस्टर को कैसे रिप्रिजेन करते हैं उबहनिस्ट उस्सरजक में इस तरीके से बनाते हैं और इस तरीके से बनाते हैं इसमें आप तीन टर्मिनल दर्सा दो बस ये लोग दर्सा दिये उबहनिस्ट क्या करना है कोमन क्या करना है अच्छा ये उभेनिस्ट सर्जा की N, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बताओ, ये बाहार की ओर जा रहा होगा, करंट कहां की ओर जा रही होगी, बाहार की ओर जा रही होगी, NPN ट्रांजिस्टर है या PNP, NPN, बहुत टीटेल में कराया है, ये जो E टर्मिनल, E नीचे होता है, B यहां होता है, और C उपर होता है, ठीक है, अच्छा लगें, तो इसको ऐसे कर देना, कर दिया, आप देखो, E common है ना, उबैनिस्ट है ना, तो ये input में भी होगा, और output में भी, और एक C से आता ले लो, ये तो होती है, हमारे पास निवे side होती है, अना, निवे side होती है, और ये होती है निरगम, याने कि ये तो होती है, input और ये होती है, हमारे पास क्या output side होती है, clear है, बिल्कुल clear है, आप देखो, इसमें हम condition पढ़ते हैं, किसमें transistor में सबसे पहले हमने बहुत पढ़ा है क्या सक्रिय छेतर किस के बारे में सक्रिय छेतर के बारे में यानि की active REASON के बारे में किसके बारे में active reason के बारे में यह क्या होता है देखो टांजिस्टर में आपका बना देता हूं फटा फट बनेगा ये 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 हो गया सी ये हो गया बी ये हो गया ये यहां ये यहां ये यू ये एन ये पी और ये एन ठीक है सक्रिय छेत्रिया एक्टिव रीजन क्या होता है मैंने बताया था ए को तो आप क्या करदो फोरवर्ड बायस करदो यानि की अग्र बायस करदो क्लिया रहे दियान से सुन ले ना वस और सी को आप रिवर्ड बायस करदो यानि की पश्च बायस करदो तो ये कौन सा रीजन होता है सक्रिय छेत्र होता है एक्टिव रीजन होता है कर देते हैं देखो ई क्या है एन एन अगर बायास होना चाहिए ठीक है एन क्या होना चाहिए अगर बायास होना चाहिए तो इसके लिए एन को किस से जोड़ना पड़ेगा देखो यह तो जोड़ दो positive से और यह negative से N अगर बायस होने के लिए किस से connect होना चाहिए negative से ध्यान लगना N को अगर आपको अगर बायस करना है forward बायस करना है तो negative से connect करो और P को अगर आपको अगर बायस करना है तो positive से connect करो clear है यह वाली बार ठीक है C को हम करते है पश्च बायस रिवर्स बायस C क्या है N है तो N को अगर बायस करने के लिए नेगेटिव तो अपोजिट कर दो किस से कनेट कर दिया प्लास से कनेक्ट कर दिया अगई वास समझ में ये प्लास ये माइनस इसका नाम क्या होता है V, C, E और B और E के बीच में ये V, B, E जब टांजिस्टर को ऐसे कनेक्ट कर देते हैं तो टांजिस्टर प्रवर्ध के रूप में काम करता है एम्पलीफायर के रूप में काम करता है ठीक है किसके रूप में काम करता है amplifier के रूप में काम करता है ठीक है यह तब भी होंगे आगे की condition ध्यान रखना जब यह जो बोलते हैं ट्रांजिस्टर की time पकड़ लाए हम अगर यह चीजे पता होगे तो जैसे चाहे वैसे transistor के बारे में पढ़ सकते हैं ना दूसरा जो होता है ना मारे पास वह होता है हमारे पास संत्रप्त छेत्र याने की saturation reason संत्रप्त छेत्र याने की saturation रीजन यह क्या होता है देखो संत्रप्त अब वह बनाओ transistor फटा फट यह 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 तो वीडियो उसको एक इंग तीरे-तीरे नहीं पड़ी है तो definitely समझ माएगी E को एक तार लो निवेस में इन्पुट में और एक यहां निरगाद यहां है साइड जो होती है वो निवेस होती है इन्पुट होती है और यह जो साइड होती है ना C से यह दो टर्मिनलों के बीच में एक साइड होती है यहां से हम लेते हैं निरगाद हम लेते हैं आउटपुट लेते हैं ना दो पॉइंटों के बीच में लेते हैं पॉजिटिव और एक नेगेटिव जब हमारे पास संतरप्त छेत्र होता है ना, saturation region होता है, उस स्थिति में E को भी आपको क्या करना है, E को क्या करना है, अगर बायस करना है, फोर्वर्ड बायस करना है, और C को भी आपको क्या करना है, फोर्वर्ड बायस करना है, यानि E भी अगर बायस करना है, और C भी अगर बैस कर दो उस सर्जक अधार संदी अगर बैस होती है संग्राहक और अधार संदी पस्ट बैस होती है रिवर्स बैस होती है लेकिन मैं यह की वर्ड बता रहा हूं ताकि आपको नहाओ इक बार निर्गत में C को देखो कन्फ्यूज नहाओ इसलिए ठीक है तो बहुत एजली हम connect कर सकते हैं करें देखो ई को forward bias करना है ई क्या है ई है हमारे पास n किस से connect कर दो positive और negative से connect कर दिया e क्या है n n को अगर bias करने के लिए किस से connect करना होगा negative से connect करना होगा फिर आता है हमारे पास c c क्या है n है c क्या है हमारे पास n है तो c को c को अगर bias करना होता है c क्या है n n को अगर bias करना है तो इसको भी किस से connect कर लो negative जादा दिमाग नहीं लगाना है ये short मैंने आपको एक तरीके से याद रख ले, बहुत जल्दी बन जाए, इसलिए मैंने ये बताया आया ना, negative और positive बना दिया, बना दिया, अब देखो, ऐसी condition में, ऐसी condition में, यहां ये जो positive आ रहा है ना, वो कहां आ रहा है, B पर आ रहा है, कहां रहा है, B पर आ रहा है, ठ पर शित्र ध्यान रखना, आप कि जब हमारे पास, जब हमारे पास, ये कोई transistor होता है, ये कोई transistor होता है, ये संतरप्त छेतर की बात कर रहे हैं, saturation region की बात कर रहे हैं, B पर, B पर ये अगर बायस होगया, अगर बायस का मतलब होता है, यहां पर voltage आ रही होगी, वोल्ट ता आ रही होगी, कैसी आ रही होगी, हाई voltage आ रही होगी, क्योंकि अगर बायस कर रहा है, पांच का पांच वोल्ट आ रहा होगा, आ रहा होगा तो, आ रहा होगा ना, क्योंकि हमने क्या गया है, अगर बायस, सारा का सारा voltage यहां रहा है, उच वोल्ट ता रही है, अगर बायस condition होती है saturation की इस condition में क्योंकि ये भी निर्गम भी हमारे पास क्या है negative और positive और यहां current flow होती है कौन सी IC ऐसी condition में transistor में ये जो C और E होता है इनके बीच में transistor एक बंद switch की तरह close switch की तरह काम करता है transistor बंद switch की तरह काम करता है कब जब वीच वोलता रही हो saturation region में होता है transistor और इस इस्तिती में ये किस की तरह काम करता है बंद switch की तरह ये चीज़ आप याद रख ले ना ठीक है कब वीच वोलता रही है टांजिस्टर संत्रप्त छेत्र में है तब ही आईगी clear है और इस स्थिती में ये किसकी तरे काम करता है बंद स्विच की तरे क्योंकि ये भी अगरबायास हो जाता है यहां से current flow के नीचे आ जाती है तीसरा जो छेत्र होता है वो याद रखना है अंतक छेत्र होता है ठीक है अंतक छेत्र यानी की cut off reason अंतक छेत्र यानी की cut off reason इसमें क्या होता है देखो अंतक छेत्र यानी की क्या cut off reason इसमें क्या होता है ये हमारे पास क्या है ट्रांजिस्टर है और इसके तीन टर्मिनल होंगे नीचे तो E होगा ये होगा हमारे पास B और थार्ड टर्मिनल C ये कौन सा ट्रांजिस्टर है N, P, N है E common लेना है तो एक input में ले लो और एक output में ले लो एक तो क्या ले लो हम निवेश साइड बात करते हैं और एक कौन सी साइड हो गई का तो अब ये तो बताने के जरुद्र नहीं है बोगत डिसकस किया है कट-off रीजन क्या होता है अंतक छेतर, क्या होता है हमारे पास कि जो हमारे पास ये जो टान्जिस्टर है न तो इसमें क्या होता है कि जो हमारे पास ई होता है ना उसको क्या कर दो रिवर्स बायस कर दो यानि पश्च बायस कर दो और जो बी और जो सी होता है ना सी इसे भी रिवर्स बायस कर दो पश्च बायस कर दो तो ट्रांजिस्टर कौन से छेतर में होता है अंतक्छेत्र में होता है cut off region में होता है आप देखो यह E है input में देखो निवेस में E को देखते है E को क्या करना है E क्या है N है और N को हमें क्या करना है reverse bias तो N किस से जूड़ा होगा बताओ positive से जूड़ा होगा plus और minus positive से जूड़ा होगा आओ निर्गत साइड में भी पश्ट करना है C को पश्ट करो C क्या है N है N को पश्ट करना है N negative को negative से जोड़ते तो अगर होता है तो इसको किस से जोड़ो positive से जोड़ दिया प्लस माइनस जब यह condition लगती है न तो यह कंडिशन में क्या होगा कि यह जो ट्रांजिस्टर है न मारा यह जो ट्रांजिस्टर है ये ये और ये ये B है ये C है अब देखो जब हमने ये अंतक छेत्र में लगा दिया तो उस इस्तिती में B क्या है B क्या है P है पश्च बायस हो गया भईया पश्च बायस हो गया तो इसकी जो वोल्ट ता आ रही है यहां पर B पर अब वो कम आ रही है पश्च बायस का मतलब देखो यहां तो जैसे इसका माल 5 वोल्ट था यहां अगर बायस थी तो 5 वोल्ट यह B पर बहुत कम होई या नहीं होई हो गई पश्च बायास करते हैं तो यहां वोल्टता बहुत कम पोश्टी है तो हम कह सकते हैं कि B पर वोल्टता जो होती है न वो कम होती है निूनतम होती है कम वोलता होती है और निूनतम वोलता होती है हाना इस स्थिति में ये CB पश्च बायास होता है पश्च बायास होता है तो यहां भी कोई करंट फिलो नहीं होती है यहां भी IC करंट आती है वो फिलो नहीं होती है और ये जो transistor जो होता है न वो किसकी तरह वहवार करता है ध्यान देना ये खुले की तरह ओपन की तरह वहवार करता है किसकी तरह वहवार करता है खुले की तरह ओपन की तरह क्या करता है वहवार करता है यानि कि ये जो C और E है ना ये इनके बीच में कुछ भी नहीं है कोई current flow नहीं होती है कोई current flow नहीं होती है खुले की तरह विवार करता है अब देखो ये दोनों condition काम में आने वाली है जब हम आगे के जो lecture देखेंगे उनमें संतरप्त चेतर यानि saturation region कभ होगा जब बी पर उच वोल्टता होगी तो ये transistor संतरप्त चेतर में काम करता है और संतरप्त चेतर में ये जो C होता है ये E होता है यहाँ से यहाँ एक तार की तरह काम करता है ये transistor सी से एक तार की तरे जिसे हम बोलते हैं एजे स्विच काम करता है बंद स्विच की तरे क्या करता है काम करता है कौन ट्रांजिस्टर ठीक है अगर हम अंतक छेतर की बात करते हैं यादि बी पर वोल्ट ता कम आ रही है न्यून तम आ रही है तो ट्रांजिस्टर कौन से छेतर में गया, अंतक चेतर में गया, condition ये होती है क्योंकि ये भी पश्च बायस होता है कोई current flow नहीं होती तो C और E जो होगा ना, वो open होता है, यहां से कोई current flow नहीं होती है ये खुले की तरह वेवार करता है open की तरह वेवार करता है, तो ये condition है, हमारे पास ध्यान रखना, next class में हम discuss करने वाले हैं, जो topic एक तो saturation की और एक अंतक छेतर की, और उसमें भी ये चीज़ याद रखनी है, ये कैसे बनी ठीक है, यहां current क्यों नहीं फिल होई, इसलिए नहीं होई क्योंकि ये पश्च बायस है, यहां होगे, तो यहां current flow हो रही है और यहां current flow हो रही है, तो यह switch की तरह काम कर दो है, संत्रब छेतर में switch की तरह, अंतक छेतर में, खुले की तरह, open की तरह, तो ये condition, दिहान रखनी है next class में हम इनका use करने वाले हैं, रटले ना, तो आज की class के लिए ये इतना ही, thank you